So hello and welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो के T1 5G phone में। हाँ, सो वीवो के T1 5G phone में आपके फोन में जो Green Dot notification आते हैं, आप जब भी कैमरा ओपन करते हो एंड कॉल करते हो एंड कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करते हो तो भी आपके पास एक ग्रीन डॉट का नोटिफिकेशन आ जाता है। एंड इसे आप कैसे डिसेबल करोगे, यानी कि आप इसे कैसे रिमूव करोगे, मैं आप लोग को इसके बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। एंड आपके फोन में ये जब हम कैमरा ओपन करते हैं तो हमारे फोन में क्यों आता है ये ग्रीन डॉट का नोटिफिकेशन, मैं आप लोग को इसके बारे में भी आप लोग को बताने वाला हूं। अगर आपको नहीं पता है तो आप वीडियो को एंड तक कंटिन्यू कीजिएगा तो आप लोग को पता चल जाएगा आपका जो ग्रीन डॉट नोटिफिकेशन आते हैं उसे आप रिमूव कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, इसके बारे में आप लोग को बताने वाले हैं। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं अपने फोन के स्क्रीन पे और आप लोग को चल के बताते हैं कैसे अपने वीवो के T1 5G phone में जो ग्रीन डॉट नोटिफिकेशन आते हैं उसे आप बंद करोगे, यानी ये क्यों आता है उसके बारे में भी आप लोग को चल के समझा देता हूं। तो चलता हूं स्क्रीन पे और आप लोग को चल के बता देता हूं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को बताने वाले हैं वीवो के T1 5G phone में जब भी हम कैमरा ओपन करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कैमरा ओपन कर लिया एंड मेरे पास एक ग्रीन डॉट का नोटिफिकेशन आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे ग्रीन डॉट का एक नोटिफिकेशन हमारे फोन में आ चुका, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आप जाते हो एंड आपको दिख रहा होगा कुछ इस तरीके का कैमरा छपा हुआ एंड यहाँ पे क्लिक करते हैं तो बाय यूज बाय कैमरा, तो यहाँ पे आप कैमरा के सेटिंग के अंदर आ जाते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्यों आता है हमारे फोन में ग्रीन डॉट जब हम यहाँ पे कैमरा को ओपन करते हैं, चाहे कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं? तो दोस्तों इसका मतलब है दोस्तों कि जब भी आपने कैमरा को यूज कर रहे हो एंड ये ग्रीन डॉट आता है तो आपको यहाँ पे बताता है कि आपका कैमरा यहाँ पे ऑन है एंड कैमरा आपका फोटो क्लिक करने के लिए तैयार है एंड आपने कैमरा को अपने ओपन कर रखा अपने फोन में, इसलिए ग्रीन डॉट आपके फोन में आ जाता है दोस्तों। इसका मतलब कि गूगल की जो एप्लीकेशन है एंड गूगल की जो एप्लीकेशन है, गूगल ने इस वीवो के अंदर काम किया, जितने भी फोन है गूगल का ही एंड्रॉइड आ रहा है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। इसलिए यहाँ पे ग्रीन डॉट का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। ना ही इससे आपको मिल जाता है, इसमें कोई भी ज्यादा दिक्कतें आ सकती हैं, ना ही आपको कोई भी प्रॉब्लम है, इससे आपको सिक्योर करता है गूगल ने। यहाँ पे ये बहुत ही बढ़िया दोस्तों, इसे आप अपने फोन में यूज कर सकते हो, इसके बारे में मैंने आप लोग को बता रहा हूँ। और जब भी आप यहाँ पे कैमरा ओपन करते हो तो आपके पास आ जाते हैं एंड चाहे आप यहाँ पे डायलर पे जाते हो एंड कॉल लगाते हो। अब मैं यहाँ पे डायल करता हूँ कॉल, अब कॉल डायल कर दिया, यहाँ पे मैंने लगा दिया। अब कॉल लगाने के बाद हमारे पास यहाँ पे कोई भी ग्रीन डॉट का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, आप लोग को दिख रहा होगा ग्रीन डॉट का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है। जैसे मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग को ऑन करूंगा एंड यहाँ पे मेरे पास आ चुका, आप लोग को माइक छपा हुआ दिख रहा होगा एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आप क्लिक करते हो एंड इसमें मिल जाता है use by phone call, use by phone मैनेजमेंट, यहाँ पे मैनेजमेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे पता चल जाता है कि आपके फोन में कॉल रिकॉर्डिंग इनेबल है, कॉल रिकॉर्डिंग आपका ऑन है एंड आपका कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, इससे आपका पता चल जाता है। तो दोस्तों ये सिक्योर के लिए अगर आपका कोई भी कॉल करता है तो आपको पता चल जाता है एंड आपके पास यहाँ पे कॉल आ रही है। तो फाइनली ये आपके सिक्योर के लिए आप लोग को मैंने यहाँ पे बताया। एंड यहाँ पे मैंने कॉल में रिकॉर्डिंग को बंद कर देता हूँ तो मेरे पास ग्रीन डॉट हट जाता है। तो ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन मिल जाता है जो कि गूगल का यहाँ पे आपको मिल जाते हैं कुछ एप्लीकेशन वगैरह, तो इसमें काम करते हैं एंड आपके पास कैमरा एंड डायलर में एंड और भी एप्लीकेशन में ये वर्क करती है। तो फाइनली इसी के लिए इसे यूज किया जाता है, ना ही आप इसे रिमूव कर सकते हो, ना ही इसे आप बंद कर सकते हो, ना ही आप इसे हटा सकते हो। दोस्तों इसका यही कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप इसे जब यूज करते हो अपने फोन में एंड इसे आप सिक्योर रहोगे एंड कैमरा ओपन करोगे तो भी एंड कॉल रिकॉर्डिंग करोगे तो भी। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसे यूज कर सकते हो एंड आप इसे बंद नहीं कर सकते हो। तो फाइनली मैंने आप लोग को इसके बारे में पूरे डिटेल में समझा दिया हूं ग्रीन डॉट नोटिफिकेशन के बारे में। तो आप लोग जाके अपने वीवो के T1 5G phone में ट्राई कर सकते हो एंड इसे यूज कर सकते हो। इसे ना ही आप रिमूव कर सकते हो, ना ही आप इसे बंद कर सकते हो। फाइनली मैंने आप लोग को समझा दिया, आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के एंड प्रेस करना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाबा दोस्तों।